Hello guys, good evening to all of you. Once again, welcome back on my YouTube channel Learn with Concept by Archana Vishwakarma. Now signing in, it's me. अभी मैंने आपको बताया कि मैंने कोर्स एट की सीरीज को थोड़े टाइम के लिए बॉन्ड अप कर दिया है क्योंकि अभी आपका एग्जाम होने वाला है, तो मैं सोच रही थी थोड़ी सी हेल्प और कर दी जाए आपकी regarding the course four. Course four के कुछ वीडियो, कोर्स फोर का मैंने कोई भी वीडियो नहीं बनाया था इससे पहले वाले यूट्यूब चैनल पे जितने भी मेरे वीडियोस हैं। कोर्स फाइव की पूरी पूरी प्लेलिस्ट मिलेगी आपको, बट कोर्स फोर शुरू करते हैं, देखते हैं कितना कर पाते हैं हम। बट फिर भी ये वीडियो बनाने से कुछ तो आपको हेल्प मिलेगी कोर्स फोर के रिगार्डिंग, जो कि बीएड फर्स्ट ईयर का कोर्स है। LanguageAcrossthecurriculum, पाठ्यक्रम में भाषा को हम किस तरीके से हैंडल आउट करते हैं, पाठ्यक्रम में भाषा की समझ क्या है ना, कि क्या क्या है, तो ये सारी चीजें ही बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले मैंने आपको यही बोला था कि जो भी आप ये पेपर हैंडल करेंगे LanguageAcrossthecurriculum, सबसे पहला क्वेश्चन आपसे प्रैक्टिकल एग्जाम में या कभी भी वाइवा भी होता है या कुछ भी होता है तो आपसे सबसे पहले पूछा जाएगा मीनिंग क्या है, language से आप समझते क्या हैं, what do you understand by the language, है ना, language होता क्या है, language क्या है, किस तरीके से आपकी society में मतलब अर्ज होती है या किस तरीके से एक्विजिशन है उसका, उसका अर्थ क्या है, मीनिंग क्या है, ठीक ना, और उसकी डेफिनेशन क्या है। तो मीनिंग तो हमने इससे प्रीवियस वाले वीडियो में किया हुआ है, आप उस वीडियो को देखिएगा, आपको वो वीडियो डेफिनेटली हेल्पफुल रहेगा। मैंने बहुत कुछ ओरल बोला है वीडियो में, वीडियो सुनिए, सुनने की कोशिश कीजिए। देखिए वीडियो तो इस पर्पज से बन रहा है कि अगर आप बहुत बिजी भी हैं तो वीडियो को साइड में लगा दीजिए और सुनते रहिए और अपना कुछ और काम कर लीजिए। चाहे आप किचन में बिजी हैं या कहीं बाहर भी जा रहे हैं तो हैंड फ्री लगा के वीडियो सुनने से आपको कुछ नुकसान नहीं हो रहा है। सुनने से भी बहुत सी चीज़ें बहुत अच्छी सी होती हैं, हमारा माइंड तुरंत फ्लक्चुएट करता है, है ना, हमारा मेंटल लेवल, मेंटल एबिलिटी, सारी चीज़ें बहुत इनहेंस करती हैं, इफेक्टिव होती हैं। यानी कि कहते, कहने का मतलब है कि जो आप लिसनिंग स्किल है, स्किल है आपकी, जिसको हम बोलते हैं सुनना, है ना, तो जिस दिन हम अच्छे तरीके से चीज़ों को सुनना सीख जाएंगे ना, तो हमारी ग्रेस्पिंग पावर, हमारी ग्रहण करने की जो क्षमता है, जो कैपेसिटी है, वो बहुत अच्छी हो जाएगी। जितना अच्छा हम सुनेंगे ना, उतना अच्छा हम जाकर सामने वाले को बोल पाएंगे। तो इस चीज़ को जरूर ध्यान रखिएगा। वीडियो बनाने का मेन पर्पज यही होता है कि आप वीडियो को सुनिए, सुन के जितनी चीज़ों को आप अर्ज कर पाओगे ना, आप खुद एक बार ट्राई करना। छोटा सा टिप है ये एक तरीके से, वीडियो सुनने के बाद आप जिस भी टॉपिक से रिलेटेड वीडियो सुन रहे हो मेरे यूट्यूब पे, ठीक ना, तो उस टॉपिक को आप वीडियो सुनने के बाद बहुत सारे पॉइंट्स लिख सकते हो। आप वो सोच ही छोड़ दो, तो आप ही सोचो कि अगर आपने वीडियो नहीं सुना होता तो उस टॉपिक से रिलेटेड कितने सारे पॉइंट्स आप नहीं लिख पाते। उस वीडियो से, जो भी वीडियो से सुना आपने, ठीक ना, और जो भी पॉइंट आपको समझ में आया, आपको आपने उसको वन टू थ्री करके नंबरिंग में लिख लिया। और आप ये भी देखेंगे ना कि जरूरी नहीं है मैंने जो चीज वीडियो में बोली है आपने वही लिखी है, उसके अलावा भी आप बहुत सारे पॉइंट्स अपने दिमाग से ऐड करके लिख लोगे। तो ये प्रॉफिट होता है वीडियो बनाने का। भाई यहाँ से इतनी मेहनत हो रही है, इतना एफर्ट हो रहा है, तो आप सुनने का एफर्ट तो कर ही सकते हैं। तो होपफुली आप सुनेंगे वीडियो, आप देखेंगे वीडियो, क्यों? क्योंकि आपको तो पढ़ना ही है और हमको पढ़ाना ही है, ठीक ना। तो चलिए आज का जो टॉपिक है, फिर से वही मैंने बोला कि कोर्स फोर के बारे में ही बात चल रही है। ये सेकेंड वीडियो होगा कोर्स फोर का।
language से रिलेटेड। तो अभी हमने मीनिंग पढ़ लिया है पिछले वाले वीडियो में language से रिलेटेड की मीनिंग क्या है, इंट्रोडक्शन क्या है language का। अभी हमारा जो दूसरा वीडियो है DefinitionofLanguage. तो DefinitionofLanguage में मैं कोशिश करूंगी कि इंग्लिश के साथ साथ आपको हिंदी में भी तीन चार डेफिनेशन दे दूं, जिन बच्चों को, जो बच्चे हिंदी मीडियम के हैं उनको वो डेफिनेशन जरूर हेल्प करेगी। और डेफिनेशन याद करने का मैं एक ही तरीका बताती हूँ आपको, हमेशा एक पतली कॉपी लीजिए और जो भी आपकी बेटर डेफिनेशन है जिसको आप याद करने में कंफर्टेबल हो, छोटी छोटी मीडियम साइज की पांच से छह डेफिनेशन आप तैयार रखिए हर टॉपिक से रिलेटेड, है ना। आप पांच से छह डेफिनेशन तैयार कर रखेंगे तो कम से कम एग्जाम में मिनिमम टू टू थ्री डेफिनेशन लिख पाएंगे। थ्री डेफिनेशन तो आपको लिखनी ही होती है। वैसे अगर नॉर्म्स की बात करते हैं तो चार डेफिनेशन आपको एक लॉन्ग क्वेश्चन में अटेम्प्ट करनी चाहिए। शॉर्ट में भी, शॉर्ट में आंसर में क्या करते हैं हम, टू द पॉइंट लिखते हैं, तो वहां पे भी अगर डेफिनेशन की रिक्वायरमेंट है, आपको लगता है कि आप डाल देंगे तो आपका आंसर बेटर हो जाएगा, तो आप जरूर मर्ज कीजिए। डेफिनेशन किसी भी पॉइंट ऑफ व्यू से गलत नहीं होती है, वो एक ऐसा सिस्टमेटिक तरीका है, सभी विद्वानों के द्वारा बोला जाता है। ऐसा तो नहीं है कि हम और आप सभी लोग डेफिनेशन मिलके लिख देंगे तो हो जाएगा काम, ऐसा नहीं है। तो जिस भी विद्वान ने, जिस भी एक्सपर्ट ने, जिस भी फिलोसोफर ने, एजुकेशनिस्ट ने जो परिभाषाएं दी हैं उसको एज इट इज याद करिए और उसको समझ कर याद करिए, याद हो जाएगा, ठीक ना। चलिए स्टार्ट करते हैं DefinitionofLanguage, यानी कि भाषा की परिभाषाएं। तो सबसे पहले जो भाषा यहाँ पे दे रखी है मेरे नोट में, according to the Mahatma Gandhi, Mahatma Gandhi के अनुसार क्या है भाषा, देखते हैं। It is a rarely that the language succeeds as a vehicle of thought. Okay, more than, more often than not, it connects thought. Always language subscribe thoughts. यानी कि कहीं ना कहीं, कहीं ना कहीं इनका मतलब है it is a rarely that language succeeds a vehicle of thought, यानी कि शायद ये, ये कभी होता हो कि जो हमारी भाषा है हमारे विचारों को एक वाहन के रूप में अधिक अधिक बार मतलब सक्सेस दिलाए या सफलता दिलाए। यानी कि ये चीज बहुत कभी-कभी होती होगी, शायद ही होती होगी कि जो हमारी भाषा है, जो हमारा विचार है, एक वाहन के रूप में अधिक बार सक्सेस हो। वाहन इन द सेंस कि हम अपने भाषा का जो प्रचार प्रसार कर रहे हैं वो सामने वाले तक कितनी बार कर पा रहे हैं, ये सक्सेस होगा या नहीं होगा, ये इस पे क्या है, कंट्रोवर्शियल है। लेकिन और फिर लिखा हुआ है then it is, it is sorry then not it connects thoughts always language. यानी कि न कि जो ये विचार है, हमारे विचार एक दूसरे से क्या करते हैं, व्यक्ति तो व्यक्ति को जोड़ते हैं, और अब विचार जो है ना हमेशा विचारों को आदान प्रदान करने में हेल्प दिलाती है, और हमेशा भाषा जो होती है विचारों को कहीं ना कहीं एक मेंबरशिप दिलाती है ना, कहीं ना सब्सक्राइब का मतलब यहाँ पे मेंबरशिप दिलाती है। तो अगर छोटा छोटा सिंपल फॉर्म में देखा जाए तो बस इनका इतना कहना है कि भाषा एक ऐसा शायद ही कभी होता हो भाषा में कि भाषा विचारों को एक वाहन के रूप में जोड़ती हो जिसमें हमें मैक्सिमम नंबर में सफलता मिलती हो, ना कि अपने विचारों को जोड़ती है, है ना। हमेशा भाषा क्या होगी, विचारों को सदस्यता देगी, यानी कि थॉट्स मैटर करते हैं। ओके, नेक्स्ट बात है हमारी According to the Wardhaugh says, Wardhaugh says क्या कहते हैं कि language does not develop in a vacuum, यानी कि भाषा एक टीका से विकसित नहीं होती, यानी कि किसी वैक्सीनेशन से विकसित नहीं होती है। यानी कि हम ऐसा नहीं है कि वैक्सीनेशन, language का कोई वैक्सीनेशन ले लेंगे तो हमारा डेवलपमेंट हो जाएगा, नहीं, ऐसा नहीं है, उनका ये कहने का मतलब है, ठीक ना। भाषा हम जितना सोसाइटी में रहेंगे, एक दूसरे से अपने विचारों को व्यक्त करेंगे, आदान प्रदान करेंगे, तभी वो सफ-, सफल होगी और तभी उसकी सदस्यता मिलेगी भाषा को हमारे विचारों के द्वारा। नेक्स्ट है according to the Archibald Hill and Coles, इनका क्या कहना है, language प्योरली ह्यूमन एक्टिविटी। इनके हिसाब से क्या है, भाषा जो है विशुद्ध रूप से मानव की गतिविधियां हैं, यानी कि भाषा क्या है, अपनी चीजों को, अपने विचारों को, अपने थॉट को, अपने दुख को, अपनी खुशी को, अपने गुस्से को, एंगर को, किसी को भी कहने का क्या है, एक माध्यम है जो मानव के द्वारा सोसाइटी में रहकर किया जाता, और कुछ नहीं है भाषा इनके हिसाब से। ओके, ये डेफिनेशन भी अच्छी है। नेक्स्ट है हमारा according to O Jespersen. O Jespersen की डेफिनेशन इंपॉर्टेंट है, आप जरूर से लर्न कीजिएगा, आप अपने एग्जाम में लिखिए। Language is a system of, और सिंपल भी है, language is a system of arbitrary vocal symbols by means of which a social group operates and interacts. यानी कि अगर हम इनके हिसाब से बात करते हैं तो भाषा क्या है, एक ऐसी मानवीय व्यक्तियों का, वृत्तियों का समूह है जिसका उद्देश्य क्या होता है, भाषा और विचारों की अभिव्यक्ति दूसरों तक उसका प्रचार प्रसार करना, है ना। अगर हम इसकी बात करते हैं तो एक मानवीय अभिव्यक्ति है, यानी कि जो हम सोच रहे हैं, जितना हम जान रहे हैं, जिसके बारे में जानना है हमें, उसके बारे में बात करते हैं। तो ठीक ना, ये इंपॉर्टेंट डेफिनेशन है, आप इस चीज को देख लीजिएगा। और हम सोसाइटी में रहकर कैसे इस चीज को इंटरेक्ट करते हैं ये भी मैटर करता है। तो ओजस्पर्न की डेफिनेशन आप जरूर याद रखिएगा, ठीक ना। इनका सिंपल सा मैंने कहने का मतलब है कि भाषा एक ऐसी वृत्तियों का समूह है जिसमें human beings हैं, ठीक ना, जो, जो उसका उद्देश्य क्या है, अपने विचारों और भाषा को, अभिव्यक्ति को दूसरे तक उसका प्रचार प्रसार करना, ठीक ना। चलिए, I think ये चारों डेफिनेशन क्लियर हुई होंगी आपको। नेक्स्ट डेफिनेशन पे आते हैं। मेरे पास यहाँ छह डेफिनेशन हैं जो मैं आपको दे रही हूँ इंग्लिश में, और मैं हिंदी में भी दे दूंगी दो तीन डेफिनेशन। नेक्स्ट है according to the Block and Tiger. Block and Tiger का क्या कहना है, देखिए, a language is a system of arbitrary vocal symbols by means, मतलब लगभग लगभग जो जोस्पर्न, जस्पर्न की डेफिनेशन थी, ऑटो जस्पर्न की, उससे थोड़ी सी सिमिलर है इनकी डेफिनेशन, ठीक ना। A language is a system of arbitrary vocal symbols by means of which a social group operates and interacts. यानी कि एक भाषा क्या है, अपनी स्वेच्छा से बोने वाली, बोली जाने वाली एक सिंबल है, एक सिस्टम है जिसके माध्यम से हमारी सोसाइटी में जितनी भी एक्टिविटी कंडक्ट हो रही है या जो हम बातचीत करते हैं, क्या है, वही language है। यानी कि एक भाषा जिसको हम अपनी स्वेच्छा से बोल रहे हैं वो क्या है, एक, अ, प्रणाली का सिंबल है, ठीक ना, जिसके माध्यम से हम अपनी बातों को सोसाइटी तक कंडक्ट करा रहे हैं और उसी वे में हम बात करते हैं, वही क्या है, language है। ओके, नेक्स्ट डेफिनेशन दे रखी है according to Edward Sapir, according to Edward, इनका क्या कहना है देखिए, एडवर्ड स्पेयर का, language is so familiar as a features of our daily life, है ना। Language is so familiar as a features of our daily life that it seems as a natural to us as walking and only less so than breathing. यानी कि भाषा क्या है, हमारे दैनिक जीवन में एक ऐसी विशेषता बोल सकते हैं आप, या फीचर्स का मतलब यहाँ पे कैरेक्टरिस्टिक्स हो सकती है, है नहीं, जो हमारे लिए क्या है, जिस, जितना हमारे लिए वॉक करना है कंपलसरी है, ठीक ना, और सांस लेने से कम नहीं है, है ना कि हम जो ब्रीथिंग लेते हैं ब्रीथिंग लेने से कम नहीं है और हमारे डेली वॉक करने से कम नहीं है। यानी कि भाषा क्या है, हमारे दैनिक जीवन में एक ऐसी विशेषता है जो हमारे लिए क्या जितना चलना स्वाभाविक है और सांस लेने से कम नहीं है। तो सोचिए language की कितनी इंपॉर्टेंस है। अगर language नहीं होती तो हमें दुनिया भर की प्रॉब्लम होती अपने विचारों को कहने में, अपने बातों को एक्सचेंज करने में। और देखिए भाषा तो एक ऐसा माध्यम है, एक ऐसा उच्चारण है जो जिसके माध्यम से हम, हम बहुत सारे जो vocal sounds होते हैं, साउंड्स होते हैं, सिंबल्स होते हैं, वो एक तरीके का एडजस्टमेंट है ना। जैसे च को च पढ़ना है, छ को छ पढ़ना है, तो ये सारी चीजें कहीं ना कहीं विजडम के फॉर्म में हमें मिली है ना, और ये लिखी भी हुई है, जो बुक्स वगैरह लिखी हैं। और सोचिए बुक्स में language लिखी है तो हम, हम जो बुक पढ़ते हैं, जो हमें पुरानी नॉलेज बुक के माध्यम से मिलती है एज अ टूल, वो कैसे हम पढ़ पाते हैं अगर भाषा नहीं होती तो। भाषा नहीं होती तो सब्जेक्ट ही नहीं होता, और सब्जेक्ट ही नहीं होता तो व्यक्ति नहीं होता, और व्यक्ति नहीं होते तो दुनिया नहीं होता। तो language की इतनी इंपॉर्टेंस है। तो मैंने यहाँ पे चार डेफिनेशन इंग्लिश की दी है। अब एक बार मैं फटाफट रिवाइज करा दे रही हूँ। अकॉर्डिंग टू महात्मा गांधी मैंने ये बताया, अकॉर्डिंग टू लॉर्डो सेज ये भी बताया, फिर नेक्स्ट डेफिनेशन थी according to Archibald Hill and Carls, and next definition थी अकॉर्डिंग टू ओ जस पर्सन, ये भी इंपॉर्टेंट डेफिनेशन, आप इसे जरूर लिखें। और ये दोनों भी बहुत ईजी हैं। According to the Block and Tiger, आप इसे दो बार पढ़ लेंगे, तीन बार पढ़ लेंगे और पढ़कर लिख लेंगे तो लर्न हो जाएगी। According to the Edward Sapir, ठीक ना। अभी जो दो तीन डेफिनेशन है मैं कोशिश करती हूँ आपको हिंदी में बता देती हूँ, तो आप इसे भी देख लीजिए, ठीक ना। भाषा की परिभाषाएं, भाषा की परिभाषाएं क्या हैं आपको वीडियो में दिख रहा होगा, होपफुली ट्राई करती हूँ मैं, ठीक ना। वेट अ मिनट, ओके। चलिए भाषा की परिभाषा हिंदी में भी देख लीजिए, जब हिंदी इंग्लिश में बता दी तो हिंदी में भी। तो भाषा की परिभाषा में सबसे पहली जो भाषा लिखी हुई है according to the Sweet, Sweet के अनुसार क्या है, भाषा स्वर ध्वनि के द्वारा विचारों का अभिव्यक्तिकरण है। यानी कि भाषा क्या है, स्वर यानी साउंड, और स्वर, स्वर यानी कि जो हम यूज करते हैं vowels A E I O U, यानी कि जो हमारे मुंह से पहला शब्द निकलता है ना। भाषा स्वर ध्वनि यानी साउंड के द्वारा विचारों का अभिव्यक्तिकरण, यानी कि हम जो अपने बोलने के माध्यम से विचार जो बताते हैं या जो अपना जो भी हमारा language हो, जो भी हमारा साउंड है, वो चीज क्या है उनके हिसाब से language है, किसके हिसाब से, स्वीट के अनुसार। आप छोटी सी डेफिनेशन है, याद कर लीजिएगा। नेक्स्ट हमारा पतंजलि मुनि के अनुसार, पतंजलि आपको पता है इन्होंने योग दर्शन को दिया है, आप एज फॉर नॉलेज याद रख लीजिएगा। योग दर्शन की बात करते हैं ये फिलोसफी में, ठीक ना, मुनि पतंजलि मुनि योग दर्शन, ओके।
तो पतंजलि के अनुसार क्या है, भाषा वह व्यापार है, भाषा वह व्यापार यानी कि बिजनेस है जिसमें हम वर्णात्मक या व्यक्त शब्दों द्वारा अपने विचारों को प्रकट करते हैं। भाषा एक तरीके का बिजनेस है जिसमें हम जो कहना चाहते हैं डिस्क्रिप्टिव फॉर्म में या जो भी हम एक्सप्रेस करना चाहते हैं, चाहे वो हमारी फीलिंग्स हों, हमारे थॉट्स हों, वही क्या है उनके हिसाब से language है। ये भी बहुत अच्छी डेफिनेशन है पतंजलि मुनि के अनुसार, आप इसे देखिएगा। नेक्स्ट डेफिनेशन है विश्वकोश ब्रिटानिका के अनुसार, यानी कि विश्वकोश ब्रिटानिका के अनुसार क्या है, भाषा उच्चारण अवयवों से उच्चरित ध्वनि प्रतीकों की वह व्यवस्था है जिसके द्वारा एक समाज के लोग आपस में भावों और विचारों का आदान प्रदान करते हैं। यानी कि इनके हिसाब से क्या है, भाषा जो हम बोलते हैं, जिसका हम प्रोनाउंसिएशन करते हैं, उन्हीं के कंपोनेंट से, उन्हीं के साउंड्स और सिंबल से मिला मिला जुला बना हुआ एक क्या है, सिस्टम है, जिसके द्वारा हम सोसाइटी में जो लोग रह रहे हैं अपने भावों अपने भावों का और अपने विचारों का आदान प्रदान करते हैं। ओके, नेक्स्ट डेफिनेशन है ऑटो जस्पर्स की। मैंने इसको हिंदी में भी इंग्लिश में भी बताया हुआ है, आप ये भी देख लीजिएगा। ऑटो जस्पर्सन इनका पूरा नाम है। ऑटो जस्पर्सन के अनुसार क्या है, भाषा एक ऐसी मानवीय वृत्तियों का समूह है जिसका उद्देश्य है भाषा और विचारों की अभिव्यक्ति तथा दूसरों तक प्रचार। यानी कि भाषा क्या है, ह्यूमन टेंडेंसीज, जो ह्यूमन एटीट्यूड्स होते हैं उनका एक ऐसा ग्रुप है जिसका पर्टिकुलर पर्पस क्या होता है, अपनी भाषा और विचारों को सामने वाले तक पहुंचाना और दूर दूर तक इसका प्रचार प्रसार करना, ताकि वो भाषा हमसे होकर सामने वाले तक जाए और सामने वाले से होकर अदर पर्सन तक जाए और अदर पर्सन हम सब मिलकर एक सोसाइटी का निर्माण करते हैं। क्यों? क्योंकि हम सोसाइटी में रहते हैं, हमारे सामाजिक वातावरण में उस भाषा का क्या होता है, डेवलपमेंट होता है, विकास होता है, हमारी भाषा डेवलप्ड होती है, परिमार्जित होती है और एक तरीके से सिंबल हो जाता है और हमारा क्या है, कहीं ना कहीं सिविलाइज्ड हो जाती है कि भाषा क्या है, सिविलाइज्ड भी है, है ना। हमें हेरिडिटी तो नहीं मिली है लेकिन हाँ ट्रेडिशनल है, कन्वेंशनल है। ओके, नेक्स्ट बात करते हैं लास्ट डेफिनेशन। ये क्या है, ये हिंदी के विद्वान है श्री रामचंद्र वर्मा के अनुसार क्या है, देख लीजिए। भाषा मुख से उच्चरित होने वाले शब्दों और वाक्यों आदि का समूह जिसके द्वारा मन की बात बतलाई जाती है वो भाषा कहलाती है। बहुत सिंपल सी बात की और बहुत अच्छी बात है कि हम मुंह से जो भी बोलते हैं, जो भी प्रोनाउंसिएशन करते हैं और उन प्रोनाउंसिएशन में जिन भी वर्ड्स को यूज करते हैं, जिस भी सेंटेंस को यूज करते हैं, उन्हीं सेंटेंस के ग्रुप को हम मतलब उसी के माध्यम से अपने मन की बात सामने वाले को बताते हैं ना, तो वो language हो गई। ठीक है, तो ओवरऑल language की डेफिनेशन में आपको दिक्कत नहीं होगी, मैंने हिंदी में भी बता दी है भाषा की परिभाषा सीट के अनुसार, दूसरी डेफिनेशन पतंजलि मुनि के अनुसार, तीसरी जो है आपकी वो विश्वकोश ब्रिटानिका के अनुसार है और चौथी है ऑटो जस्पर्सन के अनुसार और श्री रामचंद्र वर्मा के अनुसार। तो होपफुली आप ये हिंदी वाली डेफिनेशन भी देख लीजिएगा, आपको समझने में हेल्पफुल मिलेगा और आपको जो बेटर लगे इनमें से तीन चार डेफिनेशन आप पढ़ लीजिएगा, लर्न कर लीजिएगा अपने एग्जाम्स के लिए, हमेशा काम आएंगे language वाले पेपर में, ठीक ना, कहीं भी लिख सकते हैं आप।
ओके, और बाकी ये हमने इंग्लिश में भी लिखा दी है पांच डेफिनेशन। तो hope you enjoying the video. Okay, और अभी इस वीडियो में कोई दिक्कत नहीं होगी। ये हमारा जो कोर्स फोर चल रहा है इसकी भी सीरीज हम चलाएंगे कुछ दिन तक, कोशिश करते हैं कि कुछ टॉपिक्स हो जाएं जिनकी आपको रिक्वायरमेंट है, जिनकी आपको ज़रूरत है, ठीक ना। LanguageAcrossthecurriculum course four B Ed first year. तो अभी हम यूनिट फर्स्ट में ही हैं और हम किसी भी पेपर को पढ़ने से पहले, स्टार्ट करने से पहले कोशिश ये करते हैं कि उसके पेपर के बारे में, जो उस पेपर का टाइटल है LanguageAcrossthecurriculum, तो language के बारे में हम थोड़ा सा डिटेल में डिस्कस करेंगे कि इसकी कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होती हैं, इसका नेचर क्या होता है। इनके आने वाले वीडियोस में आपको आने वाले टॉपिक्स से रिलेटेड इस वाले वीडियो में आपको मिलेंगे, इससे भी रिलेटेड टॉपिक मिलेंगे। कैरेक्टरिस्टिक्स क्या हैं, ठीक है, फीचर्स क्या हैं, है ना, विशेषताएं क्या हैं, इंपॉर्टेंस क्या है language की, कुछ वीडियो आपको मिलेंगे इससे रिलेटेड, ताकि आपका जो language का मिस्टीरियस कॉन्सेप्ट है वो क्लियर हो जाए। कोरिकुलम के बारे में आप अच्छे से जानते हैं, कोरिकुलम से रिलेटेड कितना भी आपको टॉपिक चाहिए आपको कोर्स एट वाले पोर्शन में मिल जाएगा, ठीक ना। कोरिकुलम, क्योंकि उस पेपर का नाम ही था नॉलेज एंड कोरिकुलम, तो मैंने कोरिकुलम से related meaning, definition, daily utility of life, scope of curriculum, ठीक है, importance of curriculum, meaning of definition, सारी चीजें मैंने डाल रखी हैं कोर्स एट वाले वीडियो में, आप उसको देखिएगा, आपको हेल्प मिलेगी और language आप समझ जाएंगे। तो जब जब दोनों चीजों को समझ जाएंगे तो पेपर को पढ़ने में ईजी रहेगा। तो होपफुली आपने डेफिनेशन एंजॉय की होगी, ठीक ना। और याद करने का वही तरीका है कि आप डेफिनेशन को बार बार लिखकर याद कीजिए, जल्दी याद होती हैं। आप जितना लिखेंगे आपकी प्रैक्टिस उतनी अच्छी होगी, because practice practice makes man perfect. So video थोड़ा भी हेल्पफुल रहा हो, नीडफुल रहा हो, रिक्वायर्डफुल रहा हो, तो आप वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Learn with concept by Archana Vishwakarma, now signing off.